हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के इस प्लेटफॉर्म पर। एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो देता है आपको बिल्कुल ही फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। बात करें हम किंडरगार्टन की या फिर हो class 12th, यहाँ पर आपको सारे क्लासेस के वीडियो लेक्चर्स दिए जाते हैं बिल्कुल ही फ्री में। मैं शुभम श्रीवास्तव स्वागत करता हूं आप सभी का class 12th biology NCERT exemplar की सीरीज में। और आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे अपने chapter number 12 biotechnology and its application से case based question. ये इस चैप्टर से लास्ट लेक्चर होने वाला है। लास्ट लेक्चर कहने का मतलब है कि इस चैप्टर के माइंड मैप को हमने देखा, एक ऐसा लेक्चर जिसमें हमने इस पूरे चैप्टर को कवर किया। थोड़े इस चैप्टर को और क्लियर करने के लिए हमने कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सॉल्व किए, very short answer type questions को देखा, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस को सॉल्व किया, long, long answer type questions को सॉल्व करने के बाद अब हम इस चैप्टर को फाइनल टच देने आए हैं। फाइनल टच देने के टाइम हम इस चैप्टर से डिस्कस करेंगे इसके case based questions के बारे में, जानेंगे, देखेंगे, समझेंगे कौन-कौन से केस बेस्ड क्वेश्चन बन सकते हैं, कौन-कौन से केस बेस्ड क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, इन सब के ऊपर हमारा डिस्कशन होगा, राइट। तो एक एक करके देखते हैं कि कौन-कौन से बेहतरीन सवाल हमसे पूछे गए हैं। सबसे पहले आते हैं हम अपने पहले सवाल की तरफ। तो पहला सवाल हमारे सामने आ चुका है, कहता है कुछ ऐसा कि, देखिए, कह रहा है कुछ ऐसा कि read the following and answer any four questions from 1 to 5। Given है हमारे पास टोटल 5। सबसे पहले हमारे पास ये एक पैराग्राफ, इसको हमें पहले रीड करना है, रीड करना है, इसमें दिए गए इंफॉर्मेशन को देखना है, जानना है, समझना है। एंड आफ्टर दैट हमसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं एंड वो the number of questions are 5। 5 में से इसका कहना है किसी 4 को आप आंसर करो, लेकिन चूंकि हम सीखने इधर आए हैं तो हम, हम क्या करेंगे, हम पूरे पांचों के पांचों को हम यहाँ पर देखेंगे एंड सॉल्व करने वाले हैं, राइट, कि किसका क्या आंसर होगा। जो क्वेश्चंस हैं वो पूछे जाएंगे आपसे in the form of MCQs. MCQs के फॉर्म में क्वेश्चंस आएंगे हमारे सामने इस पैराग्राफ को देखने के बाद, और एक एक करके हम उन सबको डिस्कस करेंगे। कहने का मतलब है कुछ ऐसा कि टोटल नंबर ऑफ, uh, केस जो है वो हमारे पास 5 है, 5 केस है और हर केस में हमें 5 क्वेश्चंस देखना है। तो कहने का मतलब है कि टोटल 25 क्वेश्चंस हमारे पास आ जाने वाले हैं। 25 एमसीक्यूज से हम डील करने वाले हैं। इस 25 एमसीक्यूज को आज हम देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे, राइट। तो एक एक करके पहले तो रीड करते हैं कि भाई हमारे ये पहला, अ, पैराग्राफ जो है ये हमें क्या बोल रहा है। कहता है कि crown gall is a neoplastic disease. कहने का मतलब है कि क्राउन गॉल जो है वो एक नियोप्लास्टिक डिजीज है of most dicotyledons plants and is caused by the soil bacterium Agrobacterium ट्यूमिफेशियंस। तो कहने का मतलब है कि एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियंस, इसके कारण जो है वो प्लांट्स के अंदर, और प्लांट में भी कौन है तो डाइकोटिलेडन। जब हम लोग प्लांट्स के क्लासिफिकेशन को देखते हैं तो वहां पर हमारे पास आता है, आ, पांच डिवीजन है। स्टार्ट करते हैं हम एल्गी से, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm and angiosperm. Angiosperms को फिर हमने दो भागों में बांटा था, एक मोनोकॉट और एक को रखा था हमने डाइकॉट। तो जो डाइकॉट्स हैं वही कह रहा है कि डाइकॉट प्लांट जो है यहाँ पर, उस प्लांट में एक नियोप्लास्टिक डिजीज होता है जिसको क्राउन गॉल के नाम से हमने जाना है। तो क्राउन गॉल इस बैक्टीरिया के कारण हो रहा है, ठीक है। कहता है कि एक large extra chromosomal plasmid in these bacteria was found to be responsible for this disease. अब कहने का मतलब है कि किस बैक्टीरिया के कारण ये नियोप्लास्टिक डिजीज हो रहा है डाइकॉट्स में, तो ये कैसे हो रहा है, राइट, uh, किस कारण से हो रहा है? तो देखने को मिला कि ये जो बैक्टीरियाज हैं, ये जो बैक्टीरिया है दैट इज की एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियंस, इसमें क्या है कि इसमें एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल प्लाज्मिड है। इस बैक्टीरिया में क्या है तो एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल प्लाज्मिड है जिसके वजह से क्या है आपको ये, आ, ये जो डाइकॉट्स में ये डिजीज हमें देखने को मिल रहा है। बहुत ही आसान सा चीज है कि इस बैक्टीरिया के कारण इस डाइकॉट्स में हमें ये डिजीज देखने को मिल रहा है, नियोप्लास्टिक डिजीज दैट इज की क्राउन गॉल। और क्या है कि ये जो बैक्टीरिया है ये ऐसा क्यों कर रहा है, क्योंकि इस बैक्टीरिया के पास एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल प्लाज्मिड हमें देखने को मिला जिसके कारण से ये डिजीज हो रहा है। काफी सिंपल। कहता है कि the plasmid is known as TI plasmid, और ये जो प्लाज्मिड है इसको हम लोग टीआई प्लाज्मिड के नाम से जानते हैं। Bacteria free crown gall cells can be cultured in the absence of phytohormones. तो कह रहा है कि बैक्टीरिया फ्री क्राउन गॉल को जो है हम लोग कल्चर भी कर सकते हैं। तो बैक्टीरिया फ्री क्राउन गॉल को हम लोग कल्चर कर सकते हैं, लेकिन वहां पर किसको एब्सेंट रहना पड़ेगा, तो फाइटो हार्मोन्स के एब्सेंस में। प्लांट फाइटो हार्मोन कहने का मतलब प्लांट्स के अंदर जो हार्मोन्स होते हैं, राइट, तो उस हार्मोन्स के एब्सेंस में हम क्या कर सकते हैं कि एक bacteria free crown gall cells को हम लोग कल्चर कर सकते हैं। TI plasmid widely used in genetic engineering. तो कह रहा है कि ये जो टीआई प्लाज्मिड है इसको हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग में जेनेटिक इंजीनियरिंग में इसको वाइडली यूज होता है to deliver the desirable gene. तो किसी भी जीन के जीन को मतलब डिलीवर करने के लिए इसका जेनेटिक इंजीनियरिंग में टीआई प्लाज्मिड का यूज हो रहा होता है। The part of TI plasmid transferred into plant cell DNA is called T DNA. और कह रहा है कि द टीआई प्लाज्मिड का वो पार्ट Which is transferred into plant cell DNA. Plant cell के डीएनए में जो ट्रांसफर होता है टीआई प्लाज्मिड का पार्ट, उसको हम लोग टी डीएनए के नाम से जानते हैं। उसको हम लोग क्या कहते हैं? टी डीएनए के नाम से जानते हैं। तो T DNA with desired DNA segment is inserted into the chromosome of the host plant where it produces copies of itself. और फिर क्या होता है कि ये टी आई डीएनए जिसको हम लोग ट्रांसफर कर रहे हैं, ट्रांसफर कर रहे हैं तो ट्रांसफर करते हैं हम अपने डिजायर्ड डीएनए सेगमेंट जो हमें चाहिए होता है उसको हम लोग इंसर्ट करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल प्लांट में हमें इंसर्ट करना है तो होस्ट हमारा कौन सा हो गया, तो होस्ट हो गया हमारा वो प्लांट, उसके क्रोमोसोम में करते हैं और जहां पर ये फिर मल्टीपल कॉपीज बनाता है। ये हमारे पास एक इंफॉर्मेशन है, राइट। अब इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे हम क्या करेंगे, कुछ हमसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उन क्वेश्चंस को हम क्या करेंगे, उन क्वेश्चंस को हम सॉल्व करने वाले हैं। तो पहले तो आप इसको नोट कर लो, इस पैराग्राफ में दिए गए डिटेल्स को आप नोट कर लो, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। एंड आफ्टर दैट हम क्या करेंगे कि इससे जो पूछे गए, इस पैराग्राफ से जो पूछे गए कुछ क्वेश्चंस, हम उन क्वेश्चंस को हम सॉल्व करने वाले हैं, राइट। तो क्वेश्चन भाई क्या क्या पूछे गए एक एक करके देखते हैं। तो हमारे केस नंबर वन से हमारा पहला सवाल हमारे स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। हमारे इस पहले केस का पहला सवाल ये रहा और कहता है कि हमने देखा इसमें टी डीएनए के बारे में, तो वही कह रहा है टी डीएनए के बारे में ये क्वेश्चन पूछता है कि which of the following is the full form of T DNA. तो ये टी डीएनए का फुल फॉर्म क्या होगा ये पूछा जा रहा है। एक दो तीन चार ऑप्शन हमारे सामने। एक ऑप्शन कहता है कि टी डीएनए का मतलब है ट्रांसफर डीएनए। क्या है टी डीएनए का मतलब? Transfer DNA. दूसरा ऑप्शन कहता है कि टी डीएनए का मतलब है ट्यूमर इंड्यूसिंग डीएनए। तीसरा ऑप्शन कहता है कि टी डीएनए का मतलब है ट्रांसजेनिक डीएनए। एंड चौथा ऑप्शन कहता है कि नहीं, इसके अलावा कोई चौथा इसका आंसर होना चाहिए था, आ, वो होगा, इन तीनों में से नहीं होगा। टी डीएनए का फुल फॉर्म इन तीनों में से कोई भी नहीं है। क्या लगता है आपको क्या होगा टी डीएनए का फुल फॉर्म? हमने कई दफा देखा है, अपने प्रीवियस लेक्चर्स में हमने देखा है, हमने डिस्कस किया अपने माइंड मैप में, और भी बार हमने टी डीएनए के फुल फॉर्म को देखा है। तो टी डीएनए की बात करें तो टी डीएनए का मतलब है कि हम बात कर रहे हैं ट्रांसफर डीएनए के बारे में। तो क्लियर है इन चार ऑप्शन में से अगर हम ऑप्शन ए को देखें तो ये हमें बता रहा है कि ट्रांसफर डीएनए इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी जो है वो ट्यूमर इंड्यूसिंग डीएनए है, इसका आंसर कतई नहीं होगा। Option number C transgenic DNA भी इसका आंसर नहीं होगा। क्योंकि हमें पता है कि ट्रांसफर डीएनए इसका आंसर होगा, इसलिए नन ऑफ दीज वाले ऑप्शन को भी हम क्या करेंगे, कट करेंगे। अपने ऑप्शन ए को हम टिक करना चाहेंगे। हमें पता चल रहा है कि हमारा ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। एक बार हम इसे क्रॉस चेक करते हैं तो क्रॉस चेक भी हमें बता रहा है कि बिल्कुल हमारा ये जो टी डीएनए है इसका मतलब हो रहा है यहां पर क्या, तो ट्रांसफर डीएनए है इसका मतलब, राइट। बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल, एक बार में टिक करने लायक, एक बार में हमें आंसर समझ में आ रहा है। नोट कर लो इसको, आप इसका स्क्रीनशॉट भी निकाल सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा वैसा काम आप कर सकते हैं।
फिर हम आगे चलते हैं और देखते हैं अपने दूसरे सवाल को कि भाई हमारा क्वेश्चन नंबर टू हमारे इसी केस से, केस नंबर वन का क्वेश्चन नंबर टू हमसे क्या कह रहा है, राइट। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर टू, कहता है कि TI plasmid can not infect and develop crown galls in. तो टीआई प्लाज्मिड जो है वो किसमें नहीं करेगा, तो हमने देखा था कि ये चूंकि डाइकॉट्स में होता है तो मोनोकॉट वाले केस में ये नहीं करना चाहिए। तो टीआई प्लाज्मिड कैन नॉट, याद रखना है, कैन नॉट इन्फेक्ट। तो कहने का मतलब है इस चार ऑप्शन में से कोई तीन ऑप्शन ऐसे हैं जिनको ये इन्फेक्ट कर सकता है और कोई एक ऑप्शन ऐसा है जिसको ये इन्फेक्ट जो है वो नहीं कर सकता है। तो जिसको ये इन्फेक्ट नहीं करेगा यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। Can not infect and develop crown galls in, crown gall in tomato में। तो टोमेटो में हमें पता चलता है कि टोमेटो में ये अपना इन्फेक्शन कर सकता है, ये इसको इन्फेक्ट कर देता है। मेज की बात करें तो हमें लगता है कि मेज जो है, मेज में ये इन्फेक्शन, ये इन्फेक्शन नहीं करता है। सोयाबीन की अगर हम बात करें तो इसमें क्या है कि ये इन्फेक्ट इसको भी करता है। सनफ्लावर में भी ये हमें इन्फेक्ट करता हुआ दिखता है, राइट। तो हमें पता चलता है कि इन चार ऑप्शन में से जिसमें इन्फेक्शन नहीं हो रहा है वो हमारा आंसर होना चाहिए। तो इन्फेक्शन नहीं हो रहा है हमारे मेज में, इस हिसाब से हमारा ये वाला ऑप्शन जो है वो गलत हो जाएगा। ये वाला ऑप्शन जो है ये हमारा सही होना चाहिए, ये ऑप्शन भी गलत, ये ऑप्शन भी गलत। ऑप्शन बी को होना चाहिए हमारा करेक्ट आंसर। एक बार हम इसको क्रॉस चेक करना चाहेंगे तो क्रॉस चेक में भी समझ में आता है कि बिल्कुल हमारा जो आंसर है वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, मेज, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसको भी आप नोट कर लो, अब इसको भी चाहो तो स्क्रीनशॉट निकालो, फिर हम आगे चलेंगे, देखेंगे अपने तीसरे सवाल की तरफ। तो कहने का मतलब है कि मेज जो है, मेज में ये टीआई प्लाज्मिड जो है वो इन्फेक्शन नहीं करने वाला है। इन्फेक्शन नहीं होगा तो क्राउन गोल जो है यहां पर डेवलप नहीं करेगा, राइट। आसान सा क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने केस नंबर वन के तीसरे सवाल की तरफ। केस नंबर वन के तीसरे सवाल पर हम आ चुके हैं और यहां पर हमें देखने को मिल रहा है, कहता है कुछ ऐसा कि while making transgenic plants, transgenic plant बनाना है, कहने का मतलब है कि जेनेटिक, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स की यहां पर बात की जा रही है। जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स की बात हम यहां पर कर रहे हैं, ठीक है। जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स बनाने के दौरान हमने क्या किया, T DNA is inserted into the host cell, मतलब कि ट्रांसफर डीएनए को हमने होस्ट में उतारा। होस्ट वो है, फॉर एग्जांपल ये होस्ट यहां पर कौन हो जाएगा, तो होस्ट यहां पर प्लांट्स होने वाले हैं, ठीक है। तो वही कह रहा है कि T DNA is transferred into the host cell इट इज देन, और इसके बाद क्या कहानी होगी, इसके बाद क्या कहानी होगी, ये चार में से कोई एक कहानी होगी। पहला कहानी क्या हो सकता है, पहला ऑप्शन कहता है it is then integrated into the target host genome. कह रहा है कि देन इसके बाद integrated into the target host genome. Option 2 lie independent of the host genome, ये इंडिपेंडेंटली रहेगा। Rupture the host cell wall, तो से, अ, जो हमारा होस्ट है, प्लांट है, उसके सेल वॉल को ये रप्चर करेगा। या फिर कह रहा है कि produced oncogenic factors in the host, यह होस्ट के अंदर ऑन्कोजेनिक फैक्टर्स करेगा। तो ये ट्यूमर इंड्यूसिंग वाली चीज नहीं है, यहाँ पे ट्रांसफर जीन की बात है। तो ऑप्शन डी हमारा ऐसे ही गलत हो जाएगा। सेल वॉल को रप्चर करने की बात हम करें तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो जाएगा। कहता है इंडिपेंडेंटली रहेगा तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। कह रहा है कि it will integrated into the target host genome, ये वाला ऑप्शन जो है वो हमें सही लग रहा है। ट्रांसफर डीएनए जाएगा, उसके बाद क्या देखने को मिलेगा, it is then integrated into the target host genome. तो हमारा ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट लग रहा है, बिल्कुल सही दिख रहा है। क्रॉस चेक हम करना चाहेंगे तो क्रॉस चेक में भी समझ में आता है कि बिल्कुल हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल ही सही है, करेक्ट है, राइट। तो आप इसको भी नोट कर लो, आप इसको भी स्क्रीनशॉट निकाल लो। तो इस तरीके से किया हमने अपने पहले केस का तीसरा सवाल सॉल्व, राइट। 25 एमसीक्यूज टोटल हमारे पास आएंगे, हमने 3 को सॉल्व कर लिया है, मुश्किल नहीं है, काफी ज्यादा आसान है। आप इसको भी नोट कर सकते हैं, आप इसका भी चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट निकाल लो, वीडियो पॉज करके आप इसको नोट भी कर सकते हैं, बहुत ज्यादा टाइम लगने वाला नहीं है। फिर हम आगे चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। चौथा सवाल हमसे क्या पूछ रहा है, इसके ऊपर हमारा डिस्कशन अब होगा, ठीक है। तो चौथा सवाल हमारा क्या कह रहा है, कहता है agrobacterium, agrobacterium mediated gene transfer in plant. तो agrobacterium mediated gene transfer in plant, चार ऑप्शन हमारे सामने क्या है। पहला ऑप्शन कहता है कि it allows relatively large segment of DNA, ठीक है। फिर कहता है कि agrobacterium mediated gene transfer in plant, तो यहां पर क्या है कि transfer of DNA with defined ends and minimum, minimal rearrangement. तीसरा ऑप्शन कहता है कि agrobacterium mediated gene transfer in plant with a high quality and fertility of transgenic plant, ठीक है। तो कह रहा है कि agrobacterium mediated gene transfer in plant, समझ गए। चार ऑप्शन में से हमारा जो पहला ऑप्शन है वो कह रहा है कि it allows relatively large segment of DNA, ये वाला ऑप्शन भी हमें सही दिख रहा है। अगर हम ऑप्शन बी की तरफ चले तो transfer of DNA with defined ends and minimum rearrangement, ये वाला ऑप्शन भी कुछ सही है। ऑप्शन सी की बात करें तो it's high quality and fertility of, uh, transgenic plant, ये ऑप्शन भी हमारा कुछ सही दिख रहा है। इस हिसाब से हम इसमें टिक करना चाहेंगे अपने ऑप्शन नंबर 4 को, ऑल ऑफ दीज को। एक बार हम क्रॉस चेक करते हैं, क्रॉस चेक में भी समझ में आता है कि हमारा ऑल ऑफ दीज जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको भी आप नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आगे चलते हैं अपने पांचवें सवाल की तरफ।
पांचवा सवाल है यहाँ पर जो हमारे सामने है, ये कुछ असर्शन रीजन टाइप है। असर्शन रीजन की बात ये होती है कि चार ऑप्शंस हमारे पास होते हैं और इन चार ऑप्शन से पहले हमारे पास दो स्टेटमेंट्स होते हैं। पहला स्टेटमेंट होता है असर्शन एंड दूसरे को हम रीजन के नाम से जानते हैं। असर्शन में कुछ लिखा होता है, अगर असर्शन में लिखी बातें सही हैं और आ, दो केसेस हो सकते हैं लाइक असर्शन एंड रीजन का, तो असर्शन है एंड रीजन है, राइट। तो असर्शन अगर सही है एंड रीजन भी सही है और रीजन जो है वो असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, देन हम ऑप्शन ए को टिक करते हैं। अगर असर्शन सही है और रीजन भी सही है लेकिन रीजन जो है वो असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, देन हम ऑप्शन बी को टिक करते हैं। असर्शन अगर सही है, रीजन अगर गलत है तो हम ऑप्शन सी को टिक करते हैं एंड असर्शन अगर गलत है और रीजन भी गलत है तो हम ऑप्शन डी को टिक करते हैं। ये कुछ इसके रूल्स होते हैं, राइट, असर्शन रीजन के। फाइन, आगे बढ़ते हैं, असर्शन को पहले रीड करते हैं। कह रहा है असर्शन कहता है कि in agrobacterium mediated gene transfer in plants transgenic plant do not develop tumour. तो कह रहा है कि agrobacterium mediated gene transfer in plants, तो कह रहा है transgenic plants do not develop tumour, तो इसमें ट्यूमर देखने को नहीं मिलता। तो ये ऑप्शन जो है, असर्शन जो है वो हमें सही दिख रहा है, राइट। रीजन की अगर हम बात करें तो रीजन को रीड करते हैं तो कहता है in T DNA tumour in T DNA tumour producing gene are deleted during the process of gene transfer. तो ये कहने का मतलब है कि uh, ये कह रहा है कि टी डीएनए जो है उसको ट्रांसफर करने ट्रांसफर करते टाइम जो gene which is responsible for producing tumour उसको हम क्या करते हैं, उसको हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। तो डिलीट कर दिया, ये काम हम करते हैं तो बिल्कुल ये सही है। तो क्या ये काम करने से इस पर कोई फर्क है? तो बिल्कुल फर्क है, क्योंकि ये कह रहा है कि यहाँ पर ट्यूमर डेवलप नहीं हो रहा है और ट्यूमर डेवलप इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि हमने क्या किया, ट्यूमर प्रोड्यूसिंग जीन जो है उसको डिलीट कर दिया है। तो ये जो स्टेटमेंट है ये बिल्कुल करेक्ट है और ये वाला स्टेटमेंट भी करेक्ट है। और साथ साथ हमें ये भी समझ में आ रहा है कि ये कह रहा है कि ट्यूमर ट्यूमर प्रोड्यूसिंग जीन को चूंकि हम, हमने डिलीट कर दिया है, दैट इज वाई हमें यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, डू नॉट डेवलप ट्यूमर, तो यहाँ पर ट्यूमर डेवलप नहीं हो रहा है। असर्शन सही, रीजन सही, रीजन असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन, तो इस हिसाब से हमें करना होगा अपने ऑप्शन ए को टिक। तो ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा, बी हमारा गलत हो जाएगा क्योंकि ये वाला जो रीजन है वो असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है। ऑप्शन सी का कहना था कि रीजन गलत है, लेकिन रीजन तो यहाँ पे सही है, तो इसलिए ये ऑप्शन गलत। ये ऑप्शन डी कहता है कि असर्शन रीजन दोनों गलत हैं, चूंकि बहुत ही गलत बोल रहा है ये, तो इस वाले ऑप्शन को भी हम क्रॉस करेंगे। तो इस हिसाब से हमारा आंसर क्या हो जाना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए। इसको क्रॉस चेक करते हैं, क्रॉस चेक में समझ में आता है कि बिल्कुल ऑप्शन ए जो है ये हमारा करेक्ट आंसर होने वाला है, ठीक है, करेक्ट आंसर ये हमारा हो जाएगा। इसको भी आप नोट कर सकते हो, आप इसको भी स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम आगे चलेंगे अपने अगले सवाल की तरफ, दैट इज की क्वेश्चन नंबर टू, मतलब कि हम लोग अब डिस्कस करने वाले हैं केस नंबर टू को। केस नंबर टू पे आ जाते हैं।
तो केस नंबर टू हमारे सामने है, क्या कहता है हमारा केस नंबर टू, एक नजर डालेंगे। अगेन इसका कहना है कि read the following and answer any four questions from one to five given below. एक से पांच तक जो दिया गया है इसमें से किन्हीं चार को हमें क्या करना है, आंसर करना है, लेकिन अगेन हम पांचों करने वाले हैं, राइट। सबसे पहले हम रीड कर लेते हैं अपने इस इंफॉर्मेशन को, अपने इस पैराग्राफ को कि हमसे क्या कहता है। कहता है कुछ ऐसा कि golden rice was engineered from normal rice by Pottakis and Beyer in 1990s। कहानी है 1990s की, जब दो महान लोगों ने uh, जब दो महान लोगों ने क्या किया था, एक का नाम था पॉट्रिकस और दूसरे थे बेयर। इन्होंने 1990s में किया कुछ ऐसा कि गोल्डन राइस को गोल्डन राइस पे काम किया, गोल्डन राइस को बनाया। कैसे? तो इंजीनियरिंग किया था इन्होंने, biotechnology के मदद से इन्होंने गोल्डन राइस बनाया। तो कह रहा है भाई कि golden rice was engineered from a normal rice, तो नॉर्मल राइस से biotechnology के मदद से इन्होंने क्या किया है, गोल्डन राइस बनाया है। कहता है कि the typical golden rice is the typical golden colour is due to the production of beta carotene, a precursor of vitamin A. तो विटामिन ए का प्रिकर्सर है, दैट प्रिकर्सर है जिसका नाम है बीटा कैरोटीन, जिसको हम कहते हैं। इसके प्रोडक्शन के कारण जो है इसको गोल्डन कलर प्राप्त होता है। तो और इसको गोल्डन कलर प्राप्त होता है तो हमने इसको क्या नाम दिया है, गोल्डन राइस। गोल्डन राइस को गोल्डन राइस क्यों बोलते हैं? जस्ट बिकॉज दी इसका कलर जो है वो गोल्डन कलर का है। और गोल्डन कलर क्यों है? Just because of the production of beta carotene. और ये बीटा कैरोटीन क्या है? तो प्रिकर्सर है विटामिन ए का। यहां तक क्लियर, यहां तक कोई डाउट नहीं है हमारे इंफॉर्मेशन में। कहता है कि golden rice differs from its parental strain by the addition of the three beta carotene gene. तो कह रहा है गोल्डन राइस जो है वो अपने पेरेंटल स्ट्रेन से डिफर करता है, कैसे? तो by addition of three beta carotene gene. तो क्योंकि इसमें तीन बीटा कैरोटीन जीन्स का एडिशन हो जाता है। अब तीन बीटा कैरोटीन जीन जो है वो दो जगह से आता है, एक जगह से आता है दो जीन, कहां से? तो डैफोडील प्लांट से इसको दो जीन की प्राप्ति हो जाती है और तीसरा जो है वो इसको बैक्टीरिया से मिल जाता है। तीन जीन है हमारे पास, तीन बीटा कैरोटीन, दो जो है वो डैफोडिल से मिल गया। This include the two genes from daffodil plant and one from a bacterium, और एक बैक्टीरिया से उसको मिल गया। कह रहा था incorporation of these genes allow the rice plant to modify certain metabolic certain metabolic pathway in the in its cell to produce beta carotene. कह रहा है तो ये सारे जीन जो उस राइस प्लांट में गए हैं, कौन से? तो नॉर्मल राइस में गए, इसके बाद हमें गोल्डन राइस मिला। तो इस नॉर्मल राइस में जो ये तीनों गए हैं, ये क्या क्या करते हैं? मॉडिफिकेशन। तो मॉडिफाई सर्टेन मेटाबॉलिक पाथवे, कुछ मेटाबॉलिक पाथवे में यहाँ पे मॉडिफिकेशन देखने को मिलता है उनके सेल्स में to produce beta carotene, right.
तो यह हमारे पास इंफॉर्मेशन, इसको आप नोट कर लो। इस इंफॉर्मेशन को किसी तरीके का डाउट आपके मन में है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसको आप नोट कर लें, जान लें, समझ लें, फिर हम आगे चलेंगे और देखेंगे इस वाले केस से, हमारे केस नंबर 2 से हमारे कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस को। तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है। पहला क्वेश्चन हमसे क्या कहता है कि ड्यू टू जेनेटिक मॉडिफिकेशन, तो जेनेटिक मॉडिफिकेशन किया है हमने, किया है जेनेटिक मॉडिफिकेशन। तो जेनेटिक मॉडिफिकेशन के कारण golden rice plants produces and store beta carotene in. तो कहने का मतलब है कि इन्फॉर्मेशन था हमारे कि जेनेटिक मॉडिफिकेशन के बाद जो गोल्डन राइस प्लांट है इसमें हमें बीटा कैरोटीन दिखता है। तो बीटा कैरोटीन जो प्रोड्यूस हो रहा है वो कहाँ स्टोर हो रहा है, किधर उसको स्टोर करते हैं। हमारे पास है चार ऑप्शन। पहला कह रहा है कि क्या उसको स्टेम में स्टोर करते हैं, दूसरा ऑप्शन है सीड में स्टोर करते हैं, तीसरा ऑप्शन लीव्स में, या चौथा ऑप्शन इन सभी जगहों पर ये जो है वो स्टोर किया जाता है। बहुत ही सिंपल सा सवाल है, कहाँ होता है आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। फिलहाल आपको बता दिया जाए कि ये जो है ये एक होता है स्टोर बीटा कैरोटीन इन, कहां पर, तो सीड में ये गेम देखने को मिलता है। तो हमारा स्टेम वाला ऑप्शन गलत होगा, हमारे लीव्स वाला ऑप्शन गलत होगा, चूंकि ये सभी आंसर हमारे नहीं है, that is why all of these भी गलत हो जाएगा। तो सीड जो है ऑप्शन बी, इसको हम टिक करेंगे, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये कह रहा है कि due to the genetic modification golden rice plants produce and store beta carotene in seed. इसको क्रॉस चेक कर लें एक बार। तो क्रॉस चेक करते हैं तो हमें समझ में आता है कि बिल्कुल सीड जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसको भी आप नोट कर लो, आप इसका भी स्क्रीनशॉट निकाल लो, फिर हम आगे चलते हैं, डिस्कस करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 2 को इसी वाले केस से कि उधर हमसे क्या पूछा जा रहा है, राइट। यह आ गया हमारे पास हमारा क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 में कहता है कि transfer of gene gene to produce golden rice is achieved by. तो जो जीन को ट्रांसफर करते हैं उसमें हमने देखा था कि बैक्टीरिया का सहारा लिया जाता है। तो वही हमसे पूछ रहा है कि जो जीन का ट्रांसफर होता है, transfer of gene produces golden rice by to produce golden rice, golden rice बना इज इज अचीव्ड बाय। तो किसके मदद से करते हैं? ऑप्शन ए हमारे पास है दैट इज की एग्रोबैक्टीरियम के मदद से ये चीज होता है, या फिर P B R three two two के मदद से होता है, या फिर इसके मदद से होता है, या फिर इस वाले ऑप्शन की मदद से होता है। ठीक है, लैम्डा फेज के कारण होता है या जीन गन के कारण होता है। तो चार option agrobacterium, PBR three two two, lambda phage या फिर जीन गन किसके कारण होता है? तो ये काम हो रहा होता है एग्रोबैक्टीरियम के कारण। पीबीआर थ्री टू टू गलत, ऑप्शन सी गलत, ऑप्शन डी गलत, ऑप्शन ए सही। तो ऑप्शन ए को हम टिक करेंगे।
ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल correct answer for this question. इसको हम क्रॉस चेक करना चाहेंगे, क्रॉस चेक करते हैं तो हमें समझ में आता है कि बिल्कुल इस क्वेश्चन नंबर टू का जो करेक्ट आंसर है वो आंसर हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर, हमारा ऑप्शन नंबर ए। किसी तरीके का डाउट मन में चिंता आ, नहीं होनी चाहिए, इसको आप नोट करें, आप इसका स्क्रीनशॉट निकालें। फिर हम आगे चलते हैं अपने अगले सवाल क्वेश्चन नंबर थ्री के तरफ देखते हैं कि हमारा तीसरा सवाल हमसे क्या कह रहा है, राइट। तीसरा सवाल ये रहा हमारे सामने। तीसरा सवाल कहता है कि in golden rice two gene were taken from. Golden rice में दो जगह से आ रहा था, तीन बीटा कैरोटीन के जीन हमें देखने को मिले थे, तीन में से जो तीन में से एक से एक जगह से दो आ रहा था और एक जगह से एक, एक आ रहा था एक बैक्टीरिया से और एक इधर हमें देखने को मिला था डैफोडिल से, ठीक है। तो कहां से मिलता है? ऑप्शन ए नार्सिसस से मिलता है, ऑप्शन टू इरविना से मिलता है, ऑप्शन थ्री कोराइजा सटाइवा से मिलता है, option D none of these से हमें मिलता है। तो हमारा इसका आंसर सीधा सीधा हमारा ऑप्शन ए आंसर इसका हो जाएगा। इस हिसाब से हमारे ये जो तीन ऑप्शन है डी सी एंड बी गलत हो जाएंगे, ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। क्रॉस चेक करेंगे, क्रॉस चेक में हमें समझ में आता है कि बिल्कुल हमारा ऑप्शन ए जो है ये करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। इसको भी आप नोट कर लो, आप इसको भी स्क्रीनशॉट निकाल लो, फिर हम आगे चलेंगे, डिस्कस करेंगे अपने क्वेश्चन नंबर फोर को कि हमारा चौथा सवाल हमसे क्या पूछ रहा है, हमारे चौथे सवाल में हमसे क्या पूछा जा रहा है, राइट। चलें आगे। ये रहा हमारे पास हमारा question number four. Question number four में कहता है कि golden rice is helpful to fight against disease caused by a deficiency of. तो यहां पर गोल्डन राइस जो है वो हमें मदद कर रहा है to fight against a disease. एक डिजीज है जिसे लड़ने में गोल्डन राइस हमें मदद करता है, which is caused by the deficiency of. हमने देखा था यहां पर क्या है कि बीटा कैरोटीन हमें देखने को मिल रहा था। आ, किसका प्रिकर्सर है वो? तो beta carotene is a precursor for vitamin A. Vitamin A के कारण विटामिन ए होता है, ठीक है। तो विटामिन ए की कमी अगर है तो गोल्डन राइस यहां पर मदद करने वाला है। ऑप्शन ए कह रहा है किसके डिफिशियंसी में मदद करता है, तो option A vitamin B twelve है, ऑप्शन बी हमारे पास विटामिन सी है, ऑप्शन सी की बात करें तो विटामिन ए है, एंड ऑप्शन डी की बात करें तो विटामिन डी है। हमें देखने को मिला है कि विटामिन ए का प्रिकर्सर है, तो इस कारण से हमें समझ जाना चाहिए, बहुत ही आसान है कि विटामिन ए ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा, option A vitamin B twelve गलत हो जाएगा, ऑप्शन बी विटामिन सी हमारा गलत हो जाएगा, option D vitamin A, vitamin D हमारा गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो विटामिन ए है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
इसको हम एक बार क्रॉस चेक करना चाहेंगे। क्रॉस चेक में भी समझ में आता है कि बिल्कुल हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है विटामिन ए, ये हमारा करेक्ट आंसर होने वाला है। इसको भी आप नोट कर सकते हो, आप इसको भी स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम आगे चलेंगे अपने अगले सवाल क्वेश्चन नंबर फाइव के तरफ। दैट इज कि हमारा जो केस नंबर टू है इसके पांचवें सवाल की तरफ हम चलेंगे, देखेंगे कि हमारा पांचवा सवाल हमसे क्या पूछ रहा है, राइट। आगे हम अपने क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव हमसे कहता है कुछ ऐसा कि golden rice was genetically engineered by. 1990s की बात थी, 1990s की बात थी, दो साइंटिस्टों ने ये काम किया था। कौन थे वो दो साइंटिस्ट, इसी के बारे में ये क्वेश्चन है। क्या फायर एंड मेलो ने ये काम किया था? तो हमने केस अपना जब पढ़ा था तो उसमें देखा था कि नहीं, इनने तो वो काम नहीं किया था। ऑप्शन बी जो है पॉट्रिकस एंड बेयर ने किया था, तो हाँ कुछ इन्होंने ही किया था, हमें याद सा आ रहा है। ऑप्शन सी की बात करें तो बेंदिंग एंड बेस्ट ने किया था, नहीं इन्होंने भी नहीं किया था। कोलर एंड मिलस्टीन ने किया था, तो नहीं इन्होंने भी नहीं किया था। किसने किया था? तो ये रहा हमारे पास करेक्ट आंसर। क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा correct answer for this question. इसको भी आप नोट कर सकते हो, आप इसको भी स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलेंगे अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल दैट इज की केस नंबर थ्री की तरफ चलेंगे। केस नंबर थ्री को रीड करेंगे एंड देन फिर हम वहां से क्या करेंगे, इनके कुछ क्वेश्चंस को हम सॉल्व करने वाले हैं, राइट। तो इसको भी आप स्क्रीनशॉट निकाल लो, इसको भी नोट करो, तब हम चलते हैं अपने केस नंबर थ्री के तरफ, राइट। तो इसको क्रॉस चेक कर लेते हैं एक बार, क्रॉस चेक में हमें समझ में आ जाएगा। तो क्रॉस चेक भी हमें बता रहा है बिल्कुल कि हमारा जो ऑप्शन नंबर बी है ये हो जाएगा इसका correct answer for this question. आगे बढ़ेंगे, चलेंगे हम अपने केस नंबर थ्री के तरफ, देखते हैं हमारा तीसरा केस हमसे क्या कहता है। अगेन वही है कि इस तीसरे केस में हमें इसको रीड करना है, इस तीसरे केस में इसमें जो भी इंफॉर्मेशन दिया है इसको जानना है, समझना है, एंड आफ्टर दैट हम करेंगे क्या, तो इसमें दिए गए पांच क्वेश्चंस को सॉल्व। क्या कहता है? कहता है कि transgenic animals can serve as factory that in some cases may produce large amount of proteins more efficiently. कह रहा है कि transgenic animals, genetically modified animals, हमने इनके अंदर कुछ चेंजेस किए। कैसे चेंजेस किए? जिसके मदद से क्या है कि कुछ हमें तो ज्यादा प्रॉफिट हो सके, ज्यादा प्रॉफिट हो सके कि मतलब जो भी चीजें हमें चाहिए हम उसको मैक्सिमम से मैक्सिमम हम उन सारी चीजों को हासिल कर सकें। यह है ट्रांसजेनिक एनिमल्स का ये गेम। तो कह रहे हैं कि transgenic animals can serve as factories, ये can serve as factories that in some cases may produce large amount of protein more efficiently. तो ज्यादा से ज्यादा प्रोटीन का प्रोडक्शन हो सकता है, ठीक है।
ट्रांसजेनिक एनिमल्स में यहाँ पर बात कर रहा है ट्रांसजेनिक माइस का। तो transgenic mice have been engineered to express human antibodies by introducing large segment of human DNA encoding human immunoglobulin gene. तो ह्यूमन इम्यूनोग्लोबिन जीन के लिए यहाँ पर क्या किया गया, ट्रांसजेनिक माइस को इंजीनियर किया गया to express human antibodies, to express human antibodies by introducing large segment of human DNA. तो large segment of human DNA को क्या किया गया, uh, यहाँ पर यूज किया गया है of human DNA encoding human immunoglobulin genes. In trans in transgenic large animals such as cow और शिप, तो बड़े जानवर जैसे कि काउ हैं, शिप हैं, इसमें क्या है, such as cow sheep, protein of, uh, proteins of pharmaceutical values can be produced in large quality. तो फार्मास्यूटिकल वैल्यूज के मतलब वगैरह जो फार्मास्यूटिकल मतलब कहने का है कि मेडिसिन वगैरह के लिए यहाँ पर प्रोटीन वगैरह जो है वो प्रोड्यूस हो सकता है लार्ज क्वांटिटीज में। In large quantities in milk which is later purified, उनके मिल्क में प्रोड्यूस कर सकते हैं। मिल्क जो है उनका उनका मिल्क जो है वो रिच इन प्रोटीन होता है। फिर बाद में उधर से प्रोटीन को कलेक्ट कर सकते हैं हम किधर से कैसे, तो प्रोटीन को का कलेक्शन जो होगा वो उसको प्यूरिफिकेशन, उसके मिल्क के प्यूरिफिकेशन के बाद हो जाएगा। Transgenic, uh, transgenesis can be used to alter many phenotypic properties including growth rate, fat composition, uh, composition, milk production, hair texture, etc. तो कह रहा है कि जो ये हमने ट्रांसजेनिक एनिमल्स बनाया है, ट्रांसजेनेसिस किया है, मतलब कि जो जेनेटिक मटेरियल है उनमें जिस तरीके का बदलाव हमने किया, जो चेंजेस हमने किए हैं, उसके मदद से क्या होगा, it can be alter many phenotypic properties. तो उससे क्या है कि it can be alter mano, तो इसके मदद से क्या है कि बहुत सारे फिनोटिपिक कैरेक्टर्स जो इसके हैं, फॉर एग्जांपल कि इसका ग्रोथ रेट वो उसमें किसी तरीके का चेंज आ सकता है, मतलब कि वो उनमें ग्रोथ जो है वो फास्टर ग्रोथ हो सकता है। फैट कंपोजिशन, जो उनका मिल्क का प्रोडक्शन है, इन सारी चीज़ों पे असर पड़ सकता है। उनका हेयर का टेक्सचर, इस तरीके की बहुत सारी चीज़ों में बदलाव देखने को मिल सकता है। तो कुल मिला के बात यह है कि जो भी एनिमल्स हैं उनमें जब हमने चेंजेस किए उनके जेनेटिक मटेरियल में, तो बहुत सारे हमें चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। ये एक इंफॉर्मेशन हमारे पास, हमारे इस केस ने हमें दिया है। अब क्या है कि इसको पढ़ लिया हमने, जान लिया, समझ लिया। अब इससे पूछा गया है कुछ क्वेश्चंस। अब इससे पूछे गए हैं कुछ क्वेश्चंस जिनका हमें आंसर करना है। तो आपको ये आ, नोट कर लेना चाहिए, आपके पास ये इंफॉर्मेशन होना चाहिए, तभी हम आगे जाकर के क्वेश्चंस को हम सॉल्व करने वाले हैं। तो इसको आप नोट कर लो, आप इसका स्क्रीनशॉट निकाल लो, फिर हम आगे चलते हैं और देखते हैं एक एक करके इनसे इस केस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को, राइट।
तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है। पहला क्वेश्चन क्या है, एक नजर डालेंगे तो कहता है कि the production of transgenic animal includes, कह रहा है कि production of transgenic animals includes, तो हम बनाने जा रहे हैं ट्रांसजेनिक एनिमल्स को, इनके प्रोडक्शन में क्या इंक्लूड होता है। तो कह रहा है कि identification and separation of desired gene, तो ट्रांसजेनिक एनिमल बनाने के लिए या फिर ट्रांसजेनिक एनिमल को साइड में रखें, अगर हम बात करें जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, सारे ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो जिनमें भी हम ये जेनेटिक मॉडिफिकेशन करते हैं उनमें हम सबसे पहले हमको कुछ डिजायर्ड जीन की जरूरत पड़ती है, तो हमें अपने मन मुताबिक डिजायर्ड जीन को लेना होता है। पहला ऑप्शन भी कुछ वही कह रहा है कि सबसे पहले हम आइडेंटिफाई करेंगे जो हमारे डिजायर्ड जीन है, फिर उसको सेपरेट करना होगा। तो identification and separation of desired gene पहला ऑप्शन कह रहा है, मतलब कि ये काम तो हम इसमें करते ही हैं, पहला ऑप्शन सही हुआ हमारा। ऑप्शन टू कह रहा है combining the desired gene with appropriate vector, और इसके बाद ये भी है कि जो हमारा डिजायर्ड जीन है जिसको हमने सेपरेट कर लिया है, इसको हम कहाँ भेजते हैं, तो इसको हम क्या करते हैं, कंबाइन करते हैं किसी वेक्टर के साथ, राइट, वेक्टर के साथ करते हैं, ये काम भी हम इसमें करते हैं, तो ये वाला ऑप्शन भी हमारा सही दिख रहा है। फिर कहता है कि introduction of vector in the cell, tissue और एम्ब्रियो, तो ये ये जो सेल है ये टारगेट सेल की बात कर रहा है, तो ये टारगेट सेल की बात कर रहा है, राइट। तो introduction of vector in cell, tissue और एम्ब्रियोज, तो इसके बाद इस वेक्टर को हम लोग सेल, टिश्यू और एम्ब्रियो में ट्रांसफर करते हैं, बिल्कुल करते हैं, तो ये वाला ऑप्शन भी हमारा सही लग रहा है। ऑप्शन ए सही है, ऑप्शन बी सही है, ऑप्शन सी सही है। इस हिसाब से हमारा जो ऑप्शन डी है ये भी सही हो जाएगा, तो ऑप्शन डी को हम टिक करना चाहेंगे, ऑप्शन डी को हम टिक करेंगे और इसको एक बार करना चाहेंगे क्रॉस चेक। तो क्रॉस चेक में हमें समझ में आता है कि बिल्कुल हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। तो इसको भी आप नोट कर लो, आप इसको भी आप स्क्रीनशॉट निकाल लो, फिर हम आगे चलेंगे, देखेंगे, डिस्कस करेंगे अपने क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। आसान क्वेश्चन है, वही है कि the production of transgenic animals include the identification and separation of desired gene. इसके बाद हम करेंगे combining the desired gene with appropriate vector and after that introduction of vector in cell, tissue और एम्ब्रियो, राइट। आगे चलते हैं, देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर टू हमारे केस नंबर थ्री से क्या पूछ रहा है, हमारे तीसरे केस से हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, राइट। तो कहता है कि इन ट्रांसजेनिक एनिमल्स, ट्रांसजेनिक एनिमल्स की बात कर रहा है, that is cow and sheep. तो काउ एंड शिप है, proteins of pharmaceutical values are produced in large quantities in. अब देखिए कि हमने देखा था अपने इसमें, हमने देखा था अपने अभी इस केस में हमारे पास इंफॉर्मेशन था कि जो बड़े जानवर है, जैसे कि हमारे पास काउ है, हमारे पास शिप है, तो इससे हम क्या कर रहे हैं, इनसे हम कर रहे हैं कुछ ऐसा कि इनसे हम प्रोटीन की प्राप्ति कर रहे हैं, ठीक है, प्रोटीन की प्राप्ति करना चाह रहे हैं हम। तो प्रोटीन जो है हमने देखा था कहां से मिल रहा था, तो प्रोटीन जो है वो इनके द्वारा दिए गए मिल्क से हमें मिल रहा था। इनके मिल्क में जो था वो प्रोटीन जो था वो ज्यादा था। तो हमने क्या किया, इसका प्यूरिफिकेशन किया है, इसको प्यूरिफाई हम करते हैं और प्यूरिफाई करने के बाद हम क्या करते हैं, यहाँ से हम प्रोटीन को निकाल लेते हैं। तो कुल मिला के कहाँ से हमें प्रोटीन मिलना है, तो इनके मिल्क से मिलना है। तो कह रहा है वही कि pharmaceutical value are produced in large quantities in the, क्या, क्या इसके ब्लड में हमें मिलता है? तो नहीं, ब्लड में नहीं मिलता है सर, मिलता है तो मिल्क में मिलता है। ऑप्शन ए गलत। कह रहा है ऑप्शन बी एक्यूमुलेटेड फैट, तो this is also wrong option. Option C कहता है mammary gland and option D कहता है नन ऑफ दीज। तो mammary gland pharmaceutical values are produced in the large quantities in the, कहां प्रोड्यूस होता है? तो मैमरी ग्लैंड में होगा, क्योंकि मैमरी ग्लैंड में ही क्या है, मैमरी ग्लैंड में मिल्क का प्रोडक्शन हो रहा है, तो मिल्क के प्रोडक्शन के साथ उधर हो रहा है, तो मैमरी ग्लैंड हमारा करेक्ट आंसर हो जाना चाहिए। ऑप्शन डी भी गलत हो जाएगा, ऑप्शन सी को सही होना चाहिए। क्रॉस चेक करेंगे तो क्रॉस चेक में भी समझ में आता है कि बिल्कुल हमारा ऑप्शन सी मैमरी ग्लैंड जो है ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हमने देखा है अपने केस में कि भाई बड़े जानवर जो हैं इनके मिल्क में क्या हो रहा है कि हमें प्रोटीन देखने को मिल रहा है, और ये प्रोटीन्स जो है हम कहाँ यूज कर रहे हैं, तो फार्मास्यूटिकल वैल्यू के लिए बहुत फार्मास्यूटिकल वैल्यू इसका बहुत ज़्यादा है। कहने का मतलब है कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज़ कर रहे हैं, मेडिसिन वगैरह में हम आ, इसका यूज़ कर रहे हैं। तो इसको भी आप नोट कर लो, आप इसका भी स्क्रीनशॉट निकाल लो, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है। आगे चलेंगे, देखेंगे अपने तीसरे क्वेश्चन को कि तीसरा क्वेश्चन हमारा हमसे क्या पूछ रहा है, राइट। आगे हमारे पास तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन हमारे केस नंबर थ्री से क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे सामने ये है। क्या कहता है कि mouse is mostly preferred animal for studies on gene transfer because, तो कह रहा है कि mouse is mostly preferred animal for studies on the gene transfer because, तो माउस को हम लोग ये जीन ट्रांसफर के लिए हम लोग आ, के पढ़ाई के लिए हम इसको आ, बहुत ज्यादा प्रेफर करते हैं। किसको? तो माउस को। ऐसा हम लोग क्यों करते हैं, इसके लिए ए बी सी डी करके चार ऑप्शन है यहाँ पे। कह रहा है कि इसका शॉर्ट ईस्ट्रस साइकिल है। देखिए ईस्ट्रस साइकिल की बात करें तो हम जानते हैं कि प्राइमेट्स नॉन प्राइमेट्स की बात है, menstrual cycle, oestrus cycle, reproduction वाले चैप्टर में हमने देखा है। तो माउस की बात करें तो इसमें हमें ईस्ट्रस साइकिल देखने को मिलता है, तो इसके पास शॉर्ट ईस्ट्रस साइकिल है, ठीक है, बिल्कुल ये सही है। दूसरा कहता है कि लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड, तो नहीं, जेस्टेशन पीरियड इसका बहुत लंबा नहीं होता, जिसका लाइफ स्पैन ही उतना लंबा नहीं उसका जेस्टेशन पीरियड कितना लंबा होगा, तो ये ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। ऑप्शन सी कहता है कि शॉर्ट जनरेशन टाइम है इसका, तो ये वाला ऑप्शन कुछ सही दिख रहा है हमें। कहता है production of more than more और two, production of one और टू ऑफस्प्रिंग पर प्रेगनेंसी, तो सिर्फ एक या दो ऑफस्प्रिंग का जन्म नहीं होता, तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो जाएगा। क्योंकि इसका शॉर्टर जनरेशन टाइम है, इसका शॉर्ट स्ट्रेस साइकिल है, दैट इज वाई हम इसका यूज करते हैं। हम कहना चाहेंगे कि एक ऐसा ऑप्शन जिसमें ए और ए और सी लिखा है वो हमारा करेक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन इस ए की तरफ चलें तो ये कह रहा है बोथ ए एंड सी, मतलब जो हमने इसको टिक किया है इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर तो यही होना चाहिए। ऑप्शन बी कहता है ए एंड बी, तो ए एंड बी, बी वाला नहीं है तो ये गलत हो जाएगा, ओनली डी भी गलत हो जाएगा। बात करें सी एंड डी की तो सी है लेकिन डी नहीं है, तो डी के कारण ये वाला ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन ए को हम टिक करना चाहेंगे, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर होना चाहिए। क्रॉस चेक करते हैं तो क्रॉस चेक में भी समझ में आता है कि बिल्कुल ऑप्शन ए जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा इसके लिए, राइट, इस क्वेश्चन के लिए। कहने का मतलब है कि माउस को हम लोग यूज करते हैं, शॉर्टर ईस्ट्रस साइकिल है, short generation time, that is why हम इसका यूज करते हैं, राइट। आसान क्वेश्चन है, बहुत मुश्किल नहीं है, इसको भी आप नोट करो, आप इसको भी स्क्रीनशॉट निकालो। फिर हम आगे चलेंगे, देखेंगे अपने केस नंबर थ्री से क्वेश्चन नंबर फोर को कि चौथा क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है। चौथा क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है? चौथा क्वेश्चन हमसे कहता है कि transgenic genes alter many phenotypic properties including. तो ट्रांसजेनिक कैरेक्टर, ट्रांसजेनिक जीन जो है, ट्रांसजेनिक जीन के मदद से हमने क्या किया है, जेनेटिक मॉडिफिकेशन किया है। अब इसके कारण क्या है, ये कुछ फिनोटिपिक प्रॉपर्टीज जो है वो बदलने वाली हैं। अब फिनोटिपिक कैरेक्टर्स, कौन-कौन से फिनोटिपिक कैरेक्टर्स में हमें चेंज देखने को मिल सकता है? क्या इसके ग्रोथ रेट में चेंज देखने को मिल सकता है? तो हाँ, ग्रोथ रेट में हमें चेंज देखने को मिल सकता है। इसके फैट कंपोजिशन में हमें चेंज देखने को मिल सकता है, तो होगा कि बिल्कुल हमें देखने को मिल सकता है। इसके मिल्क प्रोडक्शन में हमें चेंजेस देखने को मिल सकता है, तो हम कहेंगे कि हाँ भाई हाँ। तो इस हिसाब से क्या हमारे ये कहना गलत होगा कि ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर है? तो हम कहेंगे कि ना, ऑप्शन डी गलत नहीं हो सकता है। जब सब सही है तो हम ऑल ऑफ दीज को ही टिक करते हैं, ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन डी को हम क्या कह रहे हैं, क्रॉस चेक भी हमें बता रहा है कि हमारा ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफी सिंपल, काफी आसान, बहुत अच्छा क्वेश्चन। इसको भी आप नोट कर सकते हो, आप इसका भी स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम आगे चलेंगे, देखेंगे अपने क्वेश्चन नंबर फाइव को अपने इस केस नंबर थ्री से कि पांचवा सवाल हमारा क्या हमसे पूछ रहा है, राइट। आगे चलें, फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन है अगेन हमारा असर्शन रीजन टाइप में। असर्शन रीजन कहता है कि transgenic mice have been engineered to express human antibodies, ठीक है। तो कह रहा है कि ट्रांसजेनिक माइस जो है have been engineered to express human antibodies. तो ट्रांसजेनिक जीन जो है इसका यूज हम कर रहे हैं एक्सप्रेस करने के लिए ह्यूमन एंटीबॉडीज, तो असर्शन हमारा जो है वो बिल्कुल सही है। तो इस हिसाब से पहले ही हम ऑप्शन डी को कर देते हैं क्रॉस, ऑप्शन डी को कर देते हैं हम क्रॉस, जस्ट बिकॉज की ऑप्शन डी कह रहा है कि असर्शन भी गलत है, तो हमने ऑप्शन डी को पहले ही छाट दिया, अलग कर दिया है, ठीक है। तीन ऑप्शन ए बी सी।
कह रहा है कि लार्ज सेगमेंट, रीजन कहता है कि large segment of human DNA encoding human immunoglobulin have been transferred to mice. तो कह रहा है कि इसमें कि large segment of human DNA जो है, large segment of human DNA encoding human immunoglobulin जो है have been transferred to mice, इसको माइस में हम ट्रांसफर करते हैं। रीजन भी हमारा जो है वो, रीजन भी हमारा जो है वो सही है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, हम अपने ऑप्शन नंबर सी को भी क्या करेंगे, हम अपना क्रॉस कर देंगे, राइट। अब हमारे पास दो ऑप्शन है, ऑप्शन ए है एंड ऑप्शन बी है। हम किसको टिक करें, ऑप्शन ए को टिक करें या ऑप्शन बी को टिक करें। तो कह रहा है कि ऑप्शन ए कह रहा है कि ऑप्शन ए का कहना है कि ए एंड बी दोनों सही है, आ, मतलब एसर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, और रीजन जो है वो एसर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। और ऑप्शन बी का कहना है कि एसर्शन सही है, रीजन सही है, लेकिन ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो हम ऑप्शन नंबर ए को टिक करना चाहेंगे क्योंकि ऑप्शन नंबर, अ, रीजन जो है वो एसर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप इसको भी नोट कर सकते हैं, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देन हम आगे चलेंगे अपने क्वेश्चन नंबर, अ, 4 की तरफ, देखेंगे हमारा, अ, केस नंबर 4 हमसे क्या कहता है, राइट। केस नंबर 4 पे हम आ चुके हैं। केस नंबर 4 को पहले रीड करेंगे, फिर इससे जुड़े कुछ 5 सवालों को हमें सॉल्व करना है। क्या है भाई क्वेश्चन नंबर 4 हमारा? तो क्वेश्चन नंबर 4 कहता है कि read the following and answer any 4 question from the 1 to 5, जो कहता है हर बार। कह रहा है कि transgenic cows have extra gene और gene inserted into their DNA. तो ट्रांसजेनिक काउज जो हैं इनके पास क्या है, एक्स्ट्रा जीन है, या फिर हम कह सकते हैं कि जीन जो है उन, अ, जो कुछ जीन्स हैं उनको, अ, काउ के डीएनए में इंसर्ट किया गया है। Firstly the gene for the desired product is identified and sequenced. तो सबसे पहले हमें ये, हमने कहां से इसकी शुरुआत करी, तो जो भी हमें डिजायर्ड जीन छोड़ो, हम डिजायर्ड कैरेक्टर्स की बात करते हैं। जैसा हमें कैरेक्टर चाहिए था हमने उसके अकॉर्डिंग डिजायर्ड जीन को चुना। तो हमने क्या किया, सबसे पहले डिजायर्ड जीन को देखा, आइडेंटिफाई किया, सीक्वेंस किया उसको, identify and sequenced. Then a gene construct containing this desired gene is introduced into the female cow cell by transfer, transfection. तो क्या कह रहा है इसके बाद, then a gene construct containing this desired gene, उसको हमने लिया और फिर हमने फीमेल काउ में इसको भेज दिया, ठीक है। प्रोसेस का नाम ट्रांसफेक्शन, प्रोसेस का नाम ट्रांसफेक्शन, याद रखेंगे। Transgenic bovine cells are selected and fused with bovine oocytes that have, uh, that have had all their chromosomes removed. Once fused with the oocyte, the transgenic cells, uh, chromosomes are programmed to direct development into an embryo which can be implanted into the recipient cow.
कह रहा है कि one fuse with oocyte, oocyte के साथ फ्यूज होने के बाद क्या करेंगे हम कि जो ट्रांसजेनिक सेल है, ट्रांसजेनिक सेल्स क्रोमोसोम को जो लेंगे reprogrammed to direct development into an embryo, embryo में भेजेंगे which can be implanted into the recipient cow. फिर इसको रेसिपिएंट काउ में हम क्या करेंगे, इम्प्लांट कर देंगे। The resulting transgenic cow only express the transgene in her milk. और जो ट्रांसजेनिक काउ है ये ट्रांसजीन, ट्रांसजीन जो है वो कहाँ देखेंगे, उनके मिल्क में हमें एक्सप्रेस होता हुआ दिखेगा। This is, uh, this is because expression of the transgene is controlled by a promoter specific lactating mammary cell. और ऐसा इसलिए सिर्फ उनके मिल्क में दिखने वाला है क्योंकि इसको प्रोग्राम कहाँ से किया जा रहा है, तो स्पेसिफिक लैक्टेटिंग मैमरी सेल से। द फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ जो था वो हमारा रोजी था। हमने इसका मदद से क्या किया था, मिल्क के प्रोडक्शन को हमने बढ़ाया था। ठीक है, मिल्क के प्रोडक्शन को हमने बढ़ाया था। एक इन्फॉर्मेशन हमारे सामने ट्रांसजेनिक काउ के बारे में, रोजी के बारे में, प्रोसेस ट्रांसफेक्शन, इन सब के बारे में, इसको भी आप नोट कर लें। इन्फॉर्मेशन रखना बहुत ज़रूरी है ताकि हम आगे दिए गए क्वेश्चंस को हम किसी भी तरीके से सॉल्व कर सकें। तो ये हमारा रहा हमारे पास कुछ केस। आगे चलते हैं, देखते हैं कि इसी से कौन-कौन से क्वेश्चंस हमारे लिए बनाए गए हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन हमसे पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन हमारे सामने आ गया है। पहला क्वेश्चन हमसे कहता है कि <coughs> the gene construct with desired gene is introduced into female cow cells. कह रहा है कि the gene construct with desired gene, the gene construct with desired gene is introduced into female cells by, तो किस प्रोसेस से हम करते हैं इसके बारे में पूछा गया है। व्हाट इज द प्रोसेस, ये हमारा सवाल है। क्या ये ट्रांसफॉर्मेशन था प्रोसेस का नाम, या इस प्रोसेस का नाम ट्रांसडक्शन था, या ये प्रोसेस जो था वो ट्रांसफेक्शन था, या फिर ये ट्रांसप्लांटेशन था। अभी जस्ट हमने दो मिनट पहले इसके ऊपर डिस्कशन किया है। ट्रांसफॉर्मेशन तो ये कतई नहीं था, ट्रांसडक्शन भी नहीं था, ट्रांसफेक्शन था एंड ट्रांसप्लांटेशन नहीं था। हमारा ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही दिख रहा है। क्रॉस चेक करेंगे, क्रॉस चेक करेंगे और जानेंगे कि बिल्कुल ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। फिलहाल इसको आप नोट करें, ठीक है, इसको नोट करें कि हमारा ऑप्शन जो है सी वो सही हो जाएगा। हमने यहां पर देखा है सर, कहां देखा है, तो हमने देखा है कि this desired gene is introduced to the female cow cell by transfection. ये रहा हमारे सामने, राइट, ये रहा हमारे सामने। तो ये ट्रांसफेक्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमने क्रॉस चेक भी किया, ऑप्शन सी सही है, राइट, ऑप्शन सी हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर टू हमारे इस केस से क्या कहता है, इसके ऊपर एक नजर डालेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टू का कहना है कि production of transgenic cow fulfil the object of. तो कहने का मतलब है कि प्रोडक्शन ऑफ ट्रांसजेनिक काउ, तो ट्रांसजेनिक काउ का जो प्रोडक्शन था उसने किस चीज में मदद की।
इंक्रीज मिल्क प्रोडक्शन, मिल्क का प्रोडक्शन बढ़ा, हाँ मिल्क का प्रोडक्शन बिल्कुल बढ़ा। इंक्रीज मीट प्रोडक्शन तो बिल्कुल, मॉलिक्यूलर फार्मिंग बिल्कुल, सभी सही है, हाँ। क्या हम ऑप्शन डी को टिक कर सकते हैं? हाँ, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा, बिल्कुल हाँ। क्रॉस चेक करें, करिए, देखा हमने, क्या हम सही हैं? बिल्कुल सही हैं। तो प्रोडक्शन ऑफ जो ट्रांसजेनिक काउ था उसने इन सारे ऑब्जेक्टिव्स को क्या किया, फुलफिल किया, राइट। इन सारे ऑब्जेक्टिव्स को वो फुलफिल कर रहा है। आगे चलें, आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थ्री के तरफ। ये रहा हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या कहता है कि the name of first transgenic cow. पहला ट्रांसजेनिक काउ क्या था? एक नजर में आंसर करने लायक। क्या वो ट्रेसी है? नहीं। क्या वो डॉली है? नहीं। क्या वो रोजी है? तो हाँ। क्या वो एन डी आई है? तो नहीं। ऑप्शन सी सही है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन सी को टिक कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। क्रॉस चेक करेंगे, क्रॉस चेक में भी समझ में आता है कि बिल्कुल रोजी जो था वो पहला था फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ। वही है कि the name of the first transgenic cow is Rosie. ठीक है, आसान क्वेश्चन है, इसको भी नोट करो, इसको भी स्क्रीनशॉट निकालो, फिर हम आगे चलेंगे, देखेंगे अपने क्वेश्चन नंबर फोर को कि चौथा सवाल हमसे क्या पूछा गया है, राइट। ये रहा हमारा चौथा सवाल हमारे सामने, कहता है क्या कि transgenic cow is produced through the implantation of containing transgenic in recipient cow. हमने क्या देखा कि ट्रांसजेनिक काउ जो है उसको कैसे प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो हम तो इम्प्लांटेशन करवा रहे हैं भाई साहब। किसका इम्प्लांटेशन करवाते हैं, किस चीज का इम्प्लांटेशन करवाते हैं? क्या ओवा का इम्प्लांटेशन होता है? इम्प्लांटेशन ओवा का होगा क्या? तो नहीं नहीं नहीं। क्या इम्प्लांटेशन एम्ब्रियो का होगा क्या? तो हाँ एम्ब्रियो का होगा। क्या इम्प्लांटेशन मेमोरी सेल का होगा? तो नहीं। क्या implantation both and B, ova and embryo ने कंफ्यूज कर दिया है ना, ओवा एंड एम्ब्रियो ने कंफ्यूज कर दिया, लेकिन कंफ्यूज नहीं होने का क्या है, एम्ब्रियो ही इसका आंसर होगा। ये ऑप्शन भी गलत, ऑप्शन बी सही है हमारा। और यहां पर हम लिख सकते हैं कि E M B R Y O embryo. तो transgenic cow is produced through the implantation of embryo containing transgene into recipient cow. समझ में आया? बहुत ही आसान है। क्रॉस चेक करना चाहते हैं तो क्रॉस चेक में भी हमें समझ में आता है कि ऑप्शन बी जो एम्ब्रियो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, राइट। इसको भी आप नोट कर सकते हैं, आप इसका भी स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। फिर हम आगे चलेंगे, देखेंगे अपने इसी केस से अपने पांचवें सवाल को कि हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव हमसे क्या कह रहा है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। पांचवा सवाल हमारा कहता क्या है? तो पांचवा सवाल है हमारा assertion reason type of. Again कि मतलब चारों ऑप्शन जो हमारे पास है, इन दो स्टेटमेंट्स को पढ़ने के बाद हम डिसाइड करेंगे <clears throat> कि हम कौन से ऑप्शन को टिक कर सकते हैं। असर्शन, असर्शन रीजन में असर्शन हमारा कहता है कि transgenes only express in the mammary gland of transgenic cow. तो कह रहा है ये कहां पे होगा कि transgene, transgene only express in the mammary gland of transgenic cow. चलिए आपकी बात सही है, हमने मान ली, तो हम ऑप्शन डी को क्रॉस कर देते हैं। Transgene are present in chromosomes of every cell in transgenic cow. तो transgenes are present in chromosome of every cell in transgenic cow. तो ट्रांसजेनिक काउ जो है वो, अ, उसका जो क्रोमोसोम है, अ, जो है, अ, हर एक सेल के क्रोमोसोम में वो पाया जा रहा है। तो ये वाले भी ऑप्शन हमको सही दिख रहा है, तो हमने इसको भी क्रॉस कर दिया। लेकिन हमें समझ में नहीं आ रहा है कि ये वाला इसको एक्सप्लेन कैसे कर रहा है, राइट। तो हम ए को टिक करें या बी को टिक करें, हमारे हिसाब से बी को टिक करना चाहिए। और क्रॉस चेक भी हमें बता रहा है कि बिल्कुल बी को टिक करना ज्यादा सही है, ठीक है। करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं क्योंकि रीजन हमारे असर्शन का, तो ऑप्शन बी को हमने टिक कर दिया, राइट। बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, आसान क्वेश्चंस हैं। इसको भी आप नोट कर सकते हो, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आगे चलते हैं अपने पांचवें केस की तरफ, देखते हैं कि हमारा केस नंबर फाइव हमसे क्या कह रहा है। What is the case number five? तो question number five, case number five हमारे सामने ये है, read the following and answer any four questions from one to five given below, right. कहता है कि European patent office, European patent office के बाद है कि European patent office Munchin granted patent for fungicidal use of neem oil. तो fungicidal use of neem oil to firm of W R Grace and company. तो W R Grace and company को एक पेटेंट दिया गया कि उन्होंने फंगिसाइडल को यूज किया था नीम ऑयल के मदद से, नीम ऑयल को एज ए फंगिसाइडल यूज किया था, ठीक है। It was challenged by Vandana Shiva and Ajay Phadke who had researched neem in India, and it was shown that the, uh, Grace and Company had not unveiled any novelty factor in neem properties. तो कहने का मतलब है कि लेकिन इसको किसी ने चैलेंज कर दिया। चैलेंज करने वाले का नाम था वंदना शिवा और अजय फाडके। इन्होंने ऐसा कहा कि who had researched neem in India, और इनने क्या किया था ना, इनने इंडिया में नीम के ऊपर रिसर्च किया था, एंड वाज शोन दैट, और उन्होंने बताया कि ग्रेस एंड कंपनी जो है had not unveiled any novelty factor in neem properties. तो उन्होंने कुछ ऐसा खास चीज उन्होंने नहीं बताया है जिसके कारण आपने उनको पेटेंट दे दिया। तो कह रहा है कि ethics includes rule of conduct by तो ethic includes rule of conduct by which a community regulates the behaviour and decide as to which activity is lawful and which is not. तो हमारे पास क्या था ना कि आ, हमारे पास कुछ चीज़ थे, दैट इज़ कि कुछ कम्युनिटी हमारे पास हैं। कहने का मतलब है कि इथिक्स, जो इथिक्स कहते हैं, आ, अगर बायो इथिक्स की बात करें तो हमारे पास है कि आ, ध्यान रखना होता है किसी चीज़ की, आ, किसी चीज़ के ऊपर कि मतलब कुछ काम अगर हम करने जा रहे हैं क्या वो सही है या नहीं, उसके ऊपर वही कह रहा है कि ethics include rules and conduct by which a community regulates a behaviour and decides as to which activity is lawful and which activity is not. तो कौन सा एक्टिविटी लॉफुल है और किस कौन सा एक्टिविटी लॉफुल नहीं है। तो ये एक छोटा सा इंफॉर्मेशन हमारे पास है, काफ़ी छोटा सा इंफॉर्मेशन है। इस इंफॉर्मेशन को आप नोट कर लें, ठीक है, इस इंफॉर्मेशन को आप नोट कर लें। देन हम आगे चलते हैं और देखते हैं, आगे चल के देखते हैं कि इनसे कौन-कौन से बेहतरीन सवाल हमसे पूछे जा रहे हैं, राइट। नोट कर सकते हो आप इसको। तो आ जाते हैं हम इसके क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं कि कौन-कौन से बेहतरीन सवाल हैं हमारे पास। देखिए पहला सवाल हमारे सामने आ गया है, कुछ fill in the blanks type है। कहता है कि dash allow private monopoly right over animals and plants. तो कहता है कि allow private monopoly right over animals and plant. तो प्लांट्स और एनिमल्स के ऊपर जो मोनोपोली कर सकते हैं प्राइवेट, उसको कर सकते हैं किससे? Bioethics, biopatent, bioweapons, either A और बी, या तो ए होगा या बी होगा, ये कोई ऑप्शन मजेदार नहीं, क्रॉस किया हमने इसको। बायोइथिक्स को डाल के देखते हैं तो bioethics allow the private monopoly right over animals and plant, बहुत ही गलत लग रहा है। Biopatent allow private monopoly right over plants and animals, animals and plants, ये सही लग रहा है boss. Bio weapons allows private monopoly right over animals and plants, तो ये भी गलत लग रहा है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही लग रहा है, हम ऑप्शन बी को टिक करना चाहेंगे। क्रॉस चेक करेंगे, क्रॉस चेक में भी समझ में आता है कि बिल्कुल हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, राइट। तो ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा, इसको हमने टिक कर दिया। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है? कहता है कि which of the following is not a criteria of granting patent. तो पेटेंट ग्रांट करने का, पेटेंट ग्रांट करने का जो इसमें से कौन सा है जो क्राइटेरिया नहीं है, मतलब कोई तीन क्राइटेरिया है। पहला नोवेल्टी, हाँ ये क्राइटेरिया है। यूटिलिटी इज ऑल्सो a criteria, non obviousness is also a criteria. तो प्रायर एक्ट जो है ये क्राइटेरिया नहीं है। इसके कारण से होगा कुछ ऐसा, इसके कारण से होगा कुछ ऐसा कि ये ऑप्शन गलत, ये ऑप्शन गलत, ये ऑप्शन गलत, और ये गलत होने के कारण क्या है, इसको हम सही कह देंगे, इसको हम सही कह देंगे। तो ऑप्शन डी को हम टिक करेंगे, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्रॉस चेक करते हैं, क्रॉस चेक में भी समझ में आता है कि बिल्कुल हमारा ऑप्शन डी जो है ये करेक्ट आंसर है, राइट।
आगे बढ़ते हैं, चलते हैं, इसको भी आप नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम आगे चलते हैं, देखते हैं हम अपने तीसरे सवाल को इस पांचवें केस से कि तीसरा सवाल हमारा हमसे क्या कहता है। तो थर्ड क्वेश्चन हमारे सामने आ गया। थर्ड क्वेश्चन है कि on which plants on which plants patent have been granted. तो किन प्लांट्स पे जो है on which plant patent have been granted, कौन कौन से प्लांट पे पेटेंट जो है वो ग्रांट कर दिया गया है। पिपर नेग्रम पे किया गया है तो हाँ, ब्रेसिका कैम्पेट्रिस पे किया गया है तो हाँ, प्यूनिका ग्रेनेटम पे किया गया है तो हाँ। तो तीनों सही लग रहे हैं, हाँ। तो क्या ऑल ऑफ दीज को हम टिक कर सकते हैं? तो बिल्कुल ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा क्या? तो बिल्कुल ऑप्शन डी सही हो जाएगा। क्रॉस चेक करें क्या? क्रॉस चेक में भी समझ में आता है कि हमारे इस तीसरे सवाल का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसको भी आप नोट कर सकते हो, आप इसको भी स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम आगे चलेंगे, डिस्कस करेंगे अपने क्वेश्चन नंबर फोर को कि चौथा सवाल हमसे क्या पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास आ गया। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है हमसे? कहता है कि rules of conduct that may be used to regulate our activities in relation to biological world are induced in. तो कहने का मतलब है कि कुछ तो रूल्स एंड रेगुलेशन है जिसको फॉलो करना चाहिए हमारे बायोलॉजिकल वर्ल्ड में। तो किसमें वो चीज आता है? क्या वो आता है बायोएथिक्स में, बायोपायरेसी में, बायो पेटेंट में या बायोवार में? बायोवार बहुत ही गलत हो जाएगा। बायो पेटेंट भी नहीं होगा क्योंकि उसमें राइट्स वगैरह की बात हम करते हैं। बायो पायरेसी भी नहीं होगा क्योंकि चोरी वगैरह की बात है ये। बायो इथिक्स जो है यहाँ से हम ये चीज़, ये हमें सही लग रहा है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा बायो एथिक्स, राइट। बायो एथिक्स को हम टिक करेंगे, option A correct answer. Cross check करते हैं इसको एक बार। तो क्रॉस चेक में हमें समझ में आता है कि बिल्कुल ऑप्शन ए जो है ये हमारा करेक्ट आंसर है, राइट। ऑप्शन ए जो है हमारा करेक्ट आंसर है। इसको भी आप नोट कर सकते हो, आप इसको स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम आगे चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फाइव के तरफ, देखते हैं कि हमारा पांचवा सवाल इस पांचवें केस से क्या पूछा जा रहा है, ठीक है। अगेन हमारे पास असर्शन रीजन टाइप ऑफ है। असर्शन को रीड करेंगे, रीजन को रीड करेंगे, देखेंगे दोनों स्टेटमेंट्स का क्या कहना है। असर्शन कहता है कि genes and cell should not be patented. तो जीन और सेल को हम पेटेंट नहीं करवा सकते, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। जैसे ही ए हमारा असर्शन हमारा सही होता है, हम ऑप्शन डी को गलत कर देते हैं। Genes and cells are not an invention, और जीन और सेल जो है वो किसी तरीके का इन्वेंशन नहीं है, और यही वो कारण है जिस कारण हम इसको पेटेंट नहीं करवाते हैं। तो ये भी सही है, तो ये वाला भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। और यहाँ रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन लग रहा है रीजन असर्शन का कि चूंकि जीन और सेल जो है वो किसी तरह किसी तरीके का इन्वेंशन नहीं है, इसलिए जीन और सेल को हम पेटेंट नहीं कराते। कहते हैं शुड नॉट बी पेटेंटेड। तो ये वाला ऑप्शन भी हम गलत करेंगे जस्ट बिकॉज की ये वाला ऑप्शन हमारा सही लग रहा है, ये वाला जस्ट बिकॉज की reason is also the correct explanation for this assertion.
तो एक क्रॉस चेक हम करना चाहेंगे, क्रॉस चेक करते हैं तो समझ में आता है कि बिल्कुल ऑप्शन ए जो है हमारा सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि रीजन जो है वो असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। आसान क्वेश्चन, बेहतरीन क्वेश्चन, इसको आप नोट कर सकते हो, आप इसका स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। इसके बाद हम आगे की ओर चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, चलें। तो इस प्रकार से हमने कंप्लीट किया है अपने इस चैप्टर से case based questions को। इस चैप्टर से केस बेस्ड क्वेश्चन को कंप्लीट करते ही हमारा आ, ये जो biotechnology का यूनिट था ये भी हमारा कंप्लीट होता है। आ, इस यूनिट में हमने दो चैप्टर्स देखे, biotechnology principles and processes and biotechnology and its application. ये दो चैप्टर्स देखा, जाना समझा कैसे क्या चीज़ें होती हैं, सब कुछ सारे लेक्चर्स आपको मिल चुके हैं। ये इस चैप्टर से लास्ट लेक्चर था। अब हम आने वाले लेक्चर्स में स्टार्ट करेंगे अपने नए यूनिट को। किसी भी तरीके का डाउट हो आपको इन इस यूनिट से, इस चैप्टर से, तो आप बिल्कुल उसको पूछ सकते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में। एक और इन्फॉर्मेशन आपके लिए, that is about Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको बिल्कुल ही फ्री में एजुकेशन दे रहा है। CBSE English medium, CBSE Hindi medium, different state boards या फिर competitive exams like NTSE, Olympiad, CUET, सबकी तैयारी करवा रहे हैं फ्री में। सारे वीडियोस अवेलेबल हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे। यहाँ पे आपको वीडियोस नहीं मिल रहे, आप डाउनलोड कर सकते हो हमारे ऐप को, या फिर आप विजिट कर सकते हो हमारी website that is W W W dot magnet brains dot com. यहाँ जाकर के आपको अपने क्लास को चुनना है, अपने सब्जेक्ट पे जाना है, सब्जेक्ट पे जाना है, सब्जेक्ट पे जाकर के आपको अपने चैप्टर को चुनना है। उसके बाद उसमें जिस लेक्चर में आपको डाउट है, जो भी लेक्चर आपको देखना है उस लेक्चर को आप चुन सकते हैं, वीडियोस को एंजॉय कर सकते हैं, एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन को मजबूत बना सकते हैं, एग्जामिनेशन में अच्छा मार्क्स ला सकते हैं। तो इन्हीं अच्छे बातों के साथ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ। Tata, thank you, bye bye.